Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin Boutique. Friends, आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा जेंट्स पजामा कैसे बनाया जाता है बहुत ही आसान तरीके से। और दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूं, अगर आप घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो, आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें टोटल हम आपको पचास वीडियो प्रोवाइड कराएंगे और घर बैठ कर आसानी से आप स्टेप बाय स्टेप पूरा बेसिक कोर्स सीख सकते हो। दोस्तों, स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो, इसमें मैं आपको जेंट्स पजामा, इसकी कटिंग और इसकी सिलाई दोनों ही चीज़ें बताऊंगा। सबसे पहले पजामा बनाने के लिए जिस चीज़ की हमें जरूरत पड़ती है वो पड़ती है मेजरमेंट की। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि मेजरमेंट कैसे लिया जाता है और उसी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊंगा कैसे कटिंग करनी है। तो फ्रेंड्स, पजामे का नाप लेने के लिए सबसे पहले आपको इंची टेप को पकड़ा देना है। आपने अपने कस्टमर को या जिसका भी आप बना रहे हो उनसे पूछें आप कहाँ पर लगाते हो। जैसे इन्होंने यहाँ पर लगा लिया, यानी ये यहीं पर ही बांधेंगे। तो आपको लंबाई लेनी है बिल्कुल नीचे तक, फ्लोर लेंथ। तो फ्लोर लेंथ इनकी कितनी आ रही है आप देख सकते हो, वो आ रही है अड़तीस इंच। तो दोस्तों, अड़तीस इंच आपको लंबाई नहीं रखनी, आपको लंबाई रखनी है एक इंच कम, वो रखनी है आपको सैंतीस इंच। ये चीज़ हमेशा आपको ध्यान रखनी है। जितनी भी फ्लोर लेंथ आ रही हो उससे एक इंच इसकी लंबाई आप कम रख दें, क्योंकि पजामा का ज़्यादा लंबा बन जाएगा फ्लोर लेंथ तक तो फिर ज़मीन पर रगड़ेगा। तो लंबाई इनकी आएगी सैंतीस इंच। इसके बाद दोस्तों जो दूसरा नाप की जरूरत पड़ेगी वो पड़ेगी हिप साइज। ये देखिए, इस जगह से आपको बिल्कुल राउंड में इंची टेप को रखना है और इनका हिप साइज़ देखना है कितना आ रहा है। तो इनका जो हिप साइज़ है दोस्तों, इस प्रकार से आपको देखना है ढंग से। ये देखिए, ये आ रहा है इनका इकतालीस यानी इकतालीस इंच। इसके बाद दोस्तों जरूरत पड़ेगी थाइज़ की। थाइज़ का नाप आपको इस प्रकार से लेना है। ये देखें, बिल्कुल फिक्स। अगर थाइज़ की बात की जाए तो वो उनकी 23 है, लेकिन पजामा कभी भी टाइट नहीं बनता, तो 23 तो बिल्कुल फिक्स है। तो हमें जो टोटल इसकी जो थाइज़ रखनी है वो रखनी है तीन इंच लूज। ये देखिए छब्बीस इंच। इस प्रकार से आपको छब्बीस इंच के करीब इनकी थाइज़ का नाप रखना है। इसके बाद बात करते हैं बॉटम की यानी मोहरी की। तो मोहरी के दोस्तों हर किसी की चॉइस है, कोई कम बड़ी मोहरी पहनता है तो कोई बड़ी पहनता है। तो इनकी जो मोहरी है, एक जर्नल जो पजामे की जो मोहरी होती है बीस इक्कीस के करीब होती है, तो हम इसकी जो मोहरी है वो रखेंगे बीस इंच। तो दोस्तों इस प्रकार से पजामे का नाप मैंने ले लिया है। अब इसी नाप के अकॉर्डिंग मैं आपको कटिंग बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये मेरे पास जो कपड़ा है ये पजामे का कपड़ा है और मैं आपकी जानकारी के लिए बता देता हूँ, एक मीडियम साइज़ का जो पजामा होता है उसमें सवा दो मीटर कपड़ा लगता है, लेकिन लंबाई किसी की ज़्यादा हो तो उसमें आपका ढाई मीटर कपड़ा सफिशिएंट रहता है। तो दोस्तों सबसे पहले कपड़े को देखिए किस प्रकार से बिछाना है। ये देखिए, ये कपड़ा है, इसको मैंने इस प्रकार से डबल कर रखा है। डबल करने के बाद ये देखिए किनारे वाले हिस्से मेरी तरफ है। अब इन किनारे वाले हिस्से को आपने इस प्रकार से ये देखिए इनको मिला लेना दूसरे किनारे वाले हिस्से से, यानी कि आपको फोर फोल्ड कपड़े को कर लेना है। ये देखिए फोर फोल्ड करने के बाद ये देखिए इसको जो किनारे वाले हिस्से हैं चारों के चारों आपको अपनी तरफ रखने हैं। ये देखिए अच्छी तरह से इनको बराबर कर ले और किनारे वाले हिस्से हैं जो ये आपको अपनी तरफ ही रखने हैं। ये देखें, और सबसे पहले दोस्तों जो मेन काम आपको करना होता है वो करना होता है इसकी किनारी को अलग, यानी जो किनारी वाला हिस्सा होता है दोस्तों ये क्या खिंचाव करता है, तो इसलिए सबसे पहले किनारे वाले हिस्से हैं जो इनको अलग कर लेते हैं इस प्रकार से।
किनारे वाला हिस्सा दोस्तों मैंने अलग कर लिया है। अब आपको क्या करना है, ये देखिए एक दो तीन चार, चार पार्ट हैं टोटल। सबसे पहले एक नीचे निशान लगाएं इस तरह से। इस निशान का मतलब ये होता है दोस्तों, कहीं से अगर कपड़ा छोटा है या फिर बड़ा है तो निशान लगा के इसे आप बिल्कुल बराबर कर सकते हो। ये देखिए अब इसी निशान से मैं कटिंग कर देता हूँ। अब दोस्तों ये निशान लगाने के बाद बिल्कुल बराबर मैंने जो कटिंग करी है, अब नीचे से फोल्ड करने के लिए, नीचे से फोल्ड करने के लिए दोस्तों हमें कपड़ा चाहिए दो इंच। ये देखिए इस प्रकार से दो इंच पे एक निशान लगाना है। यह है इसका नीचे वाला पार्ट। तो दोस्तों ये जो मैंने निशान लगाया है ये नीचे वाला हिस्सा इतना नीचे से फोल्ड हो जाएगा। अब बात करते हैं इसकी लंबाई की। तो दोस्तों लंबाई थी जो थी सैंतीस, थर्टी सेवन। तो थर्टी सेवन पे आपको इस प्रकार से एक निशान लगाना है। ये देखिए सीधा एक निशान लगाएं। अब इसके बाद दोस्तों एक निशान आपको और लगाना ऊपर दो इंच का, उसको फोल्ड करने के लिए, ताकि जिसमें आपका नाड़ा या फिर अगर आप प्लास्टिक डालना चाहो तो दो इंच ऊपर आपको एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है। तो कहने का मतलब मेरा ये है फ्रेंड्स, ये देखिए यहाँ से लेकर और यहाँ तक जो टोटल लंबाई वो सैंतीस है, दो इंच ऊपर रखा और दो इंच मैंने नीचे रखा है। इसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं इसकी क्रोच एरिया की, यानी कि आसन की। आसन आपको कैसे निकालना है। तो दोस्तों आसन निकालने का बिल्कुल सिंपल तरीका ये होता है, हिप साइज़ का आपको पता है मैंने नाप लिया था, हिप साइज़ कितना था, हिप साइज़ था इकतालीस इंच, यानी कि फोर्टी वन। तो इकतालीस का आपको करना है एक चौथाई। इकतालीस का एक चौथाई कितना होता है, वो होता है सवा दस। ये देखिए ये जो लंबाई वाली जगह है यहाँ से आपको सवा दस इंच पे एक निशान लगाना है। तो ये तो हो गया हिप का चौथा हिस्सा। और इसके अलावा दोस्तों इसमें आपको तीन इंच प्लस करना है, क्योंकि पजामा है थोड़ा लूज़ बनाया जाता है, इसका आसन कंफर्टेबल हो तो तीन इंच आपको एक्स्ट्रा लेना है। तो दोस्तों कुल मिला के ऐसा होता है, जो क्रोच एरिया होता है वो निकालने का तरीका ये है कि जो भी हिप साइज़ है उसका चौथा हिस्सा करने के बाद उसमें आप तीन इंच प्लस कर दें। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से आपको सीधा एक निशान लगाना है। ये हो गया इसका क्रोच एरिया। तो क्रोच एरिया इसका कितना बना, ये बना सवा तेरह इंच। अब इसके बाद दोस्तों बात करेंगे किसकी, थाइज़ की। थाइज़ का जो नाप है वो तैयार कितना है, वो है 26 इंच। वैसे तो तैयार तो 23 था, लेकिन हमें इसको रखना है 26 इंच, 3 इंच लूजिंग देकर। तो किस प्रकार से ये देखिए आपको आधा इंच इधर छोड़ देना है, क्योंकि आधा इंच इधर चला जाएगा सिलाई में। तो ये देखिए तेरह दूनी छब्बीस, ये हो गया टोटल इसका थाइस। यहाँ से आधा इंच छोड़ दिया और आधा इंच इधर आप एक्स्ट्रा और ले लें, इधर भी सिलाई में चला जाएगा। तो ये देखिए बीच का जो निशान है इधर से लेकर इधर तक ये तेरह इंच है और आधा इंच मैंने इधर रखा है कपड़ा एक्स्ट्रा और आधा इंच मैंने इधर रखा है सिलाई के लिए। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे इसकी मोहरी की। तो मोहरी है बीस इंच, तो इसी प्रकार से आधा इंच इधर छोड़ दें जो सिलाई में चला जाएगा। तो बीस का आधा कितना होता है दस, ये दस इंच पर निशान लगा दिया और आधा इंच इधर आपने एक्स्ट्रा ले लिया मार्जिन के लिए। तो इस प्रकार से अब जो एक्स्ट्रा मार्जिन वाला जो निशान है इसको इस प्रकार से पकड़ें और सीधा इस प्रकार से मार्क कर लें।
ये देखिए, ये मैंने मार्क कर लिया है। अब इस मार्क के अंदर दोस्तों मार्जिन भी हो गया और हमारा जो है इसका जो थाइस का मेजरमेंट भी निकल आएगा। अब इस निशान से दोस्तों अंदर की तरफ आपको एक निशान लगाना है, कितना, लगभग डेढ़ इंच। ये देखिए, ठीक है, डेढ़ इंच पे एक निशान लगाना है। यहाँ से देखें टोटल कितना आ रहा है, ये आ रहा है लगभग साढ़े बारह। तो साढ़े बारह पे ही आपको इधर सीधा एक निशान लगाना है। ये देखिए इस प्रकार से इसे बिल्कुल सीधा इस प्रकार से रखें, इस निशान को यूँ मिला दें और इस जगह से दोस्तों आपको देनी इसमें गोलाई। ये देखिए इसमें मैंने गोलाई दे दी है। तो दोस्तों इस प्रकार से मैंने बिल्कुल सिंपल तरीके से जो पजामा होता है इसकी मैंने मार्किंग कर ली है। अब इसी मार्किंग पर दोस्तों मैं करूँगा इसकी कटिंग। तो कटिंग करना बिल्कुल आसान है, ये देखिए। तो फ्रेंड्स बिल्कुल सिंपल तरीके से मैंने इसकी जो है कटिंग कर ली है। ये देखिए इस कट का वैसे कोई मतलब नहीं है, मैं बता रहा हूँ कि इतना ही यहाँ से फोल्ड हो जाएगा और नीचे से इतना ही ये यहाँ से फोल्ड हो जाएगा। दोस्तों ये तो बिल्कुल सिंपल तरीके से पजामे की मैंने कटिंग कर ली है, लेकिन पजामे में दोस्तों एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, वो होती है क्या, वो होती है म्यानी। तो अब आपको इसकी म्यानी की कटिंग करनी है। अगर आप बिना म्यानी के पजामे को बनाओगे तो वो कंफर्टेबल नहीं होगा, थोड़ा आसन में खिंचाव आता है। तो म्यानी की इस प्रकार से आपको कटिंग करनी है। देखिए इसको यूँ पकड़ना है, कपड़ा ये डबल है, दो म्यानी कटेंगी। इसको इस प्रकार से रखा, यहाँ से हल्की सी गोलाई देनी, हल्की सी। रही बात म्यानी की लंबाई की, म्यानी की लंबाई आपको रखनी है लगभग सात इंच, ठीक है। और बात करते हैं चौड़ाई की, तो दो इंच इसकी चौड़ाई रखनी है और इसको इस प्रकार से आपको नीचे जाके मिला देना है। तो दोस्तों ये देखिए इस प्रकार से म्यानी की मैंने कटिंग कर ली है, जो कि बहुत ही सिंपल और आसान है। तो फ्रेंड्स म्यानी की कटिंग मैंने कर ली है। म्यानी की कटिंग करने के बाद दोस्तों, क्योंकि इसके अंदर हमने लगानी है पॉकेट, तो पॉकेट लगाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको लगानी है मार्किंग। ये देखिए चारों ही पार्ट्स जो हैं पजामे के आगे पीछे के बिल्कुल बराबर हैं। ये जो लंबाई वाला निशान है दोस्तों, इस लंबाई वाले निशान से आपको साढ़े तीन इंच पे एक निशान लगाना है। ये देखिए ये साढ़े तीन इंच पे एक निशान लगाना है और उसके बाद दोस्तों एक निशान आपको लगाना है लगभग छः या फिर साढ़े छः पे आप निशान रख सकते हो, क्योंकि हाथ डालने के लिए जो हम पॉकेट में हाथ डालते हैं तो वैसे जनरली छः इंच रखते हैं, लेकिन आप अगर थोड़ा सा हाथ किसी का हैवी साइज है तो साढ़े छः भी रख सकते हो। तो मैं इसमें यहाँ पर रखूँगा छः इंच। ये देखिए कुल मिला के जो पॉकेट के लिए जो स्पेस रखना है वो रखना है छः इंच। इस जगह से आपको साढ़े तीन इंच पर निशान लगाना है और ये बीच का जो पॉकेट डालने की जो जगह है वो रखनी है आपको छः इंच। अब दोस्तों ये जो मैंने निशान लगाया है, इन निशान पर आपको हल्के हल्के इस प्रकार से कट लगा लेने हैं। देखिए ये चारों ही पार्ट हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना आप। एक दो तीन चार, ये जो मैंने कट लगाए दोस्तों, ये कट मैंने क्यों लगाए, ये जब मैं इसकी सिलाई करूँगा तो आपको ये सारी चीज़ समझ में आ जाएंगी ये मैंने कट क्यों लगाए। और यहाँ पर आपको इस प्रकार से एक निशान लगाना है इस निशान का एक मतलब होता है, क्योंकि दोस्तों पॉकेट वाला पजामा है तो पॉकेट कैसे लगानी वो भी सब कुछ आपको बारीकी से मैं बताऊंगा। पॉकेट की कटिंग के लिए दोस्तों ये देखिए, पॉकेट की कटिंग करना बहुत आसान है। आपको दो कपड़े लेने हैं, ये देखिए दो कपड़े हैं मेरे पास ये, और इसकी जो लंबाई और चौड़ाई आपको कितनी रखनी है ये देखें। लंबाई आपको रखनी है फ्रेंड्स, ये देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक रखनी है बीस इंच, और बात की जाए अगर चौड़ाई की, चौड़ाई आपको रखनी है सात इंच। अब ये देखिए इस प्रकार से इसको रखने के बाद दोनों ही कपड़ों को आपने उठाना है और यहाँ पर आपको इस प्रकार से इसको रखना है, और यहाँ से जो दूरी आपको रखनी है वो रखनी है छः इंच। ये देखिए इस प्रकार से छः इंच पे दूरी रखनी है, और इस दूरी पर इस प्रकार से आपको निशान लगा लेना है, या फिर आप इसमें हल्के से इस प्रकार से कट लगा सकते हो। ये देखें तो फ्रेंड्स इस प्रकार से ये देखिए पॉकेट का जो कपड़ा है वो भी मैंने कट कर लिया है। अब इसकी मैं आपको स्टिचिंग बताता हूँ। स्टिचिंग के लिए दोस्तों आपको करना क्या है, ये देखिए कोई सा भी पार्ट है आप बिल्कुल बराबर है, इनको दो पल्लों का आप उठाएं, आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से यहाँ से सिलाई स्टार्ट करनी है। देखें बिल्कुल नीचे से इस जगह से, जैसे हम नॉर्मल सिलाई लगाते हैं, आधा इंच की सिलाई लगानी है आपको यहाँ से। और इस सिलाई को कैसे लगाना है, किस तरह से सारा प्रोसीजर होगा, आइए चलते हैं मशीन पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए सिलाई आपको कैसे लगानी है। ये ऊपर वाला जो पॉकेट वाला हिस्सा जो आपको निशान दिख रहा है, इसको बिल्कुल कट से कट ये जो मैंने लगाए हैं इनको बिल्कुल बराबर पकड़ें, लेकिन सिलाई आपको नीचे से स्टार्ट करनी है। ये देखिए इस जगह से ये आपको कट से कट ये भी मिला लेना है, और यहाँ से बिल्कुल सीधी आपको सिलाई लगानी है आधा इंच का मार्जिन लेते हुए। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये जो मैंने कट लगाया था, अब इस कट पर आपको यहाँ पर सिलाई को मजबूत करना है, यानी पक्की करना है। तो फ्रेंड्स सिलाई को इस जगह मजबूत करने के बाद अब ये जो कट वाला हिस्सा आपको दिख रहा है, सिलाई आपको यहाँ पर भी लगानी है, लेकिन सिलाई आपको कैसे लगानी है, आपको सिलाई को फुल मोटी कर लेना है, यानी कि जो बखिया है मशीन का बहुत मोटा करना है। यहाँ पर आपको एक तरह से कच्ची सिलाई लगानी है, उस तरह से देखें, और वापस आपको इस जगह पर आकर सिलाई को कर लेना है बारीक। ये मैंने मजबूत कर लिया, अब आपको सीधी सिलाई निकालनी है देखें। तो फ्रेंड्स अब जो मेन काम है वो इस पॉकेट का है, वो आपको क्या करना है ये देखिए। अब ये जो कट वाली जगह आपको दिख रही होगी जहाँ पे मैंने कट लगाए थे, इस जगह पर आपको इस तरह से थोड़ा सा नाखून मारना है। ये देखिए नाखून मारने के बाद दोस्तों अब ये जो कट वाला हिस्सा है, इस कट वाले हिस्से से आपको इसे इस प्रकार से फोल्ड करना है। ये देखिए ये कपड़ा है ना, इस कपड़े को आपने इस प्रकार से फोल्ड करना है, और ये जो कट वाली जगह है यहाँ से आपको इस तरह से सिलाई लगानी है। कपड़े को अंदर फोल्ड करना है। अब इधर से भी इस कपड़े को अंदर तक फोल्ड कर लें। इसके बाद जो भी एक्स्ट्रा धागे आपको दिख रहे हैं, इन धागों की आपको इस प्रकार से कटिंग कर लेनी है। ये देखिए, ये जो धागे हैं, इन धागों को आप इस प्रकार से कट कर लें। दोस्तों ये जो बीच में जो सिलाई आपको दिख रही होगी कच्ची सिलाई, ठीक है, इसको हम बाद में कच्ची सिलाई को तो हटा लेंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, आपको बनानी है पॉकेट। तो पॉकेट बनाने के लिए दोस्तों ये देखिए, ये आपको इसमें कट नज़र आ रहे होंगे ये वाले, इन कट को आपने इस प्रकार से कपड़े को फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद अब आपको जो स्टिच करनी है, आपको इस जगह से देखिए, यहाँ से ये वाला ऊपर वाला जो कपड़ा है इसको आधा इंच छोड़ते हुए आपको यहाँ से सिलाई की स्टार्टिंग करनी है। इसके बाद इसी प्रकार से इधर से यहाँ से आपको सिलाई की स्टार्टिंग करनी है और आधा इंच ऊपर कपड़े को छोड़ देना है यहाँ पर। ये देखिए, जैसा कि आप देख सकते हो, इधर भी आधा इंच छोड़ दिया मैंने, इधर भी आधा इंच छोड़ दिया है। जो भी एक्स्ट्रा धागे आपको दिख रहे हैं इनकी आप इस प्रकार से कटिंग करें। कटिंग करने के बाद दोस्तों ये देखिए, इस प्रकार से जब आप जो भी एक्स्ट्रा धागे इनकी कटिंग कर लेते हो, उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद ऊपर वाला जो ये कपड़ा है इसको आपने इस प्रकार से पकड़ना है, ठीक है। बिल्कुल सेंटर में आपको यहाँ पर एक कट लगाना है इस प्रकार से। कट लगाने के बाद अब इस पॉकेट को आपने इस प्रकार से सीधा करना है। कैंची की मदद से इसके जो कॉर्नर्स हैं आप इस प्रकार से निकाल सकते हो, या फिर और भी कोई भी नुकीली चीज़ आपके पास हो तो पॉकेट के जो कॉर्नर्स हैं आप इस प्रकार से इसके निकाल सकते हो। जैसे इसके अंदर मैंने निकाल लिए। अब इसके बाद दोस्तों जो अगला काम है वो इस पॉकेट को अटैच करने का है। वो पॉकेट को अटैच करना कैसे, उसके लिए दोस्तों ये देखिए, ये जो पॉकेट वाली जगह है आप देख सकते हो, ये वाली, यहाँ पर पॉकेट को अटैच करना है। इसके लिए आपको इस पजामे को इस प्रकार से रखना होगा, ये देखें, ठीक है। ये इसका ऊपर वाला हिस्सा है जिधर से हमें नाड़ा डालना है या फिर लास्टिक डालनी है। और ये जो पॉकेट है, अब इस पॉकेट को दोस्तों कैसे अटैच करना है ये देखें, थोड़ा ध्यान से इस चीज़ को देख लें। ये जो कट वाला कपड़ा आपको दिख रहा है जहाँ पे मैंने कट लगाया है, इस कट का ये मतलब ये सेंटर है, और इस सेंटर को आपको मिलाना किससे, ये जो बीच में नीचे वाला जो जगह है ना, ये देखिए हाथ डालेंगे इसमें छः इंच, ये तो ऊपर वाला हिस्सा है, ये नीचे वाला, नीचे वाले हिस्से पर आपको इसको इस प्रकार से रखना है, बिल्कुल कट को सेंटर में, ठीक है। अब आपको यहाँ पर लगानी है सिलाई। सिलाई कहाँ पर लगानी है, ये देखिए जहाँ पर हमने आधा इंच कपड़ा छोड़ा था ना, उसी कपड़े पर आपको सिलाई लगानी है। और इस सिलाई को बिल्कुल सीधा ले जाना है, ये देखिए कट के साथ साथ कट को बिल्कुल सेंटर में ही रखना है। तो दोस्तों इस जगह आने के बाद, ठीक है, अभी ऊपर वाला हिस्सा ये तो नीचे चला जाएगा आपका इस तरह से, और ये जो साइड का हिस्सा है ना, ये वाला, ये कपड़ा जो, अब इस कपड़े को आपको फोल्ड करना है। फोल्ड कैसे करना है, ये देखिए इस कपड़े को आपने आधा इंच अंदर तक फोल्ड कर लेना है इस तरह से, ठीक है। और ऊपर से इस प्रकार से बिल्कुल सेंटर में रखते हुए सीधी आपको इसमें सिलाई लगानी है इस तरह से। इस कपड़े को फोल्ड कर दें और सीधी सिलाई लगा दें। अब इसी तरह से दोस्तों ये देखिए, अब ये वाला इधर से जो कपड़ा आपको दिख रहा है ना, इसको भी आपने फोल्ड करना है। फोल्ड करने का तरीका मैंने आपको बिल्कुल आसान बता ही दिया है। अब इस कपड़े को आपने अंदर की तरफ इस तरह से फोल्ड करना है आधा इंच, ठीक है, और इस तरह से फोल्ड करते हुए ये देखिए आधा इंच ही कपड़े को फोल्ड करना है और आपको सीधी सिलाई लगानी है। सिलाई की स्टार्टिंग जो आपको करनी है, चाहे वो आप यहीं से कर सकते हो या फिर आप ऊपर से भी कर सकते हो। ये देखिए।
और यहीं पर आकर सिलाई को ख़त्म कर रहे हैं। तो दोस्तों इस तरह से बहुत ही आसान तरीके से ये जो पॉकेट है आपकी लग चुकी है। पॉकेट के लगाने के बाद जो भी एक्स्ट्रा धागे आपको नज़र आ रहे हैं, जैसे कि आप ये देखिए, ये जो एक्स्ट्रा धागे हैं इनकी सबकी आप कटिंग कर लें, इससे अच्छी फिनिशिंग आएगी। और इसके बाद दोस्तों ये जो सिलाई है ना, ये बीच वाली आप देख सकते हो, इस बीच वाली सिलाई को जो हमने कच्ची सिलाई लगाई थी, आपने हल्का सा कट लगाना है और कट लगाने के बाद ये अपने आप यहाँ से खुलना स्टार्ट हो जाएगी। ये देखिए इस तरह से आपको इतना ही खोलना है जितना इसके अंदर हमने कच्ची सिलाई लगाई थी। कच्ची सिलाई लगाने के बाद इसके अंदर देखिए आराम से हाथ चला जाएगा। और ये देखिए इस प्रकार से नीचे से आप देख सकते हो मेरा हाथ है जो पॉकेट के अंदर जा रहा है और बहुत आसान तरीके से ये जो है पजामे में मैंने पॉकेट लगा लिए। दोनों ही तरफ आपको इसी प्रकार से पॉकेट लगानी है। पॉकेट लगाने के बाद दोनों ही तरफ आपको इसका अगला काम मैं आपको समझाता हूँ काउंटर पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से एक इधर और एक इधर दोनों ही तरफ मैंने इसमें पॉकेट लगा ली है। पॉकेट लगाने के बाद दोस्तों अब इसका जो अगला काम है वो है इसमें म्यानी लगाने का। तो म्यानी लगाना बिल्कुल आसान है। ये देखिए दो म्यानी है, आपको करना कुछ नहीं, इस म्यानी को जो चौड़ा वाला हिस्सा है वो रखना है आपको नीचे की तरफ इस प्रकार से और राउंड में सिलाई लगानी है। कॉर्नर वाला हिस्सा आपको ऊपर की तरफ रखना है। इधर एक म्यानी आपको अटैच करनी है और एक म्यानी आपको इधर से अटैच करनी है। ये म्यानी अटैच करने के बाद दोस्तों फिर हम इसका आसन जोड़ेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए एक म्यानी मैंने इधर लगाई, एक म्यानी मैंने इधर लगाई। अब इसके बाद क्या करना है, आपको दूसरा वाला पार्ट उठाना है। ये देखिए इसको इसके ऊपर आपने इस प्रकार से रखना है और इस म्यानी को इधर से पकड़ते हुए सीधी सिलाई आपको लगानी है। ये देखिए क्रोच एरिया वाली बहुत आसानी से सिलाई लग जाएगी। सिलाई लगाते समय दोस्तों आपको ऊपर से इसमें दो इंच छोड़ देना है। ये देखिए कपड़ा ऊपर से, क्योंकि इसमें हमने नाड़ा डालने की जगह बनानी है। तो दोस्तों सिलाई मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए ऊपर से दो इंच छोड़ते हुए आपको ये सिलाई लगानी है, जिसे बोलते हैं हम आसन की सिलाई। तो फ्रेंड्स इस तरह से देखिए आप देख सकते हो मैंने एक तरफ तो सिलाई लगा ली है जो कि बहुत ही आसान है, सारे धागे मैंने काट लिए हैं। इसी प्रकार से आपको इसमें दूसरी तरफ भी सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए ये जो म्यानी एक तरफ थी अब इधर भी म्यानी अपने आप अटैच हो जाएगी। ऊपर से आपको दो इंच इसमें छोड़ देना है। फ्रेंड्स क्रोच एरिया की जो सिलाई लगाई थी मैंने, सिलाई लगाने के बाद ऊपर जो मैंने दो इंच जगह छोड़ी थी आप देख सकते हो इस प्रकार से मैंने यहाँ पर नाड़ा डालने की जगह बनाई है जो कि बहुत आसान है। अब इस कपड़े को दोस्तों बहुत आसान तरीके से आपने ये देखिए जो दो इंच का ऊपर कपड़ा हमने लिया था इसको ऐसे कैसे आपने फोल्ड कर देना है ताकि इसके अंदर आप नाड़ा या फिर लास्टिक अगर आप डालना चाहते हो तो लास्टिक भी डाल सकते हो। इसको ऐसे पकड़ें और ये जो कपड़े को ऐसे कैसे फोल्ड करें और अब इस सिलाई को आपने कंटिन्यू रखना है इस प्रकार से। अब देखिए ये जो नीचे का ये कपड़ा दिख रहा है पॉकेट का, ये भी आपका इसके अंदर कवर हो जाएगा। ये देखिए इस प्रकार से पकड़ें और सीधी सिलाई आपको लगानी है इसको फोल्ड करते हुए।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ऊपर का काम इसका लगभग हो चुका है। इसका नेफा है जो मैंने बना लिया, इसमें आप चाहें तो बाद में लास्टिक भी डाल सकते हो। वैसे जनरली पजामे में नाड़ा ही डाला जाता है। दोनों तरफ मैंने पॉकेट लगा ली है। अब इतना काम करने के बाद दोस्तों अब बात आती है इसकी ये वाली सिलाई की, जिसे हम आसन वाली सिलाई बोलते हैं। बिल्कुल आसान है, आपको यहाँ से सिलाई स्टार्ट करनी है और इस जगह से सिलाई स्टार्ट करते हुए आपको इस जगह पे लाके सिलाई को निकाल देना है। ये सिलाई लगाने के बाद दोस्तों फिर क्या होगा, इसके बाद इसका जो नीचे वाला पार्ट है यानी कि जो मोहरी वाला पार्ट है, इसको भी हमने दो इंच नीचे से फोल्ड करना है। इसमें ऑप्शन दोनों है आपके पास दोस्तों, आप चाहें तो पहले ये देखिए इस तरह से भी सिलाई लगा सकते हो। पहले इसको यूँ पकड़ें और यूँ पकड़ के सीधी सिलाई लगा लें और उसके बाद आप चाहें तो इसमें इस प्रकार से सिलाई लगा सकते हो। लेकिन दोस्तों जेंट्स जो पजामे होते हैं उनमें जनरली होता क्या है कि पहले हम ये वाली सिलाई लगाते हैं, जैसा भी मैंने आपको बताया। इस सिलाई को लगाने के बाद फिर नीचे से इसको हम इस प्रकार से फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। दोस्तों इस प्रकार से पूरी सिलाई लगाने के बाद इसका जो प्रोसीजर है अगला वो मैं आपको बताता हूँ कैसा इसका लुक आएगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो क्रोच एरिया की सिलाई मैंने लगा ली है, नीचे से भी इसको मैंने इस प्रकार से फोल्ड कर लिया जो कि बहुत आसान है। ये सिलाई दिखाने की मुझे लगता है जरूरत ही नहीं थी, इसलिए मैंने सिलाई नहीं दिखाई है। दोस्तों इस प्रकार से आप देख सकते हो एक पॉकेट मैंने इधर लगा दी है, आप देख सकते हैं इधर आराम से आ जा रहा है, और एक पॉकेट मैंने इसमें इस तरफ भी लगाई है। दोस्तों इस तरह से जो पजामे होते हैं इनकी एक खासियत ये होती है, इस पजामे को आप दोनों तरफ से किधर से भी पहन सकते हो, चाहे इधर से पहन लो चाहे आप इसे इधर से पहन लो। इसमें बस आपको नाड़ा डालना है, नाड़ा डालने के बाद इंटरलॉक करके प्रेस करनी है और ये पजामा पहनने के लिए बिल्कुल तैयार है। दोस्तों रही बात इसके मेजरमेंट की, वो भी मैं आपको एक बार नाप के दिखा देता हूँ, क्योंकि दोस्तों इसका जो थाइज़ का मेजरमेंट था वो रखा था हमने कितना तैयार रखा था हमने 26 इंच। तो आपको एक बार मैं नाप के दिखाता हूँ 26 इंच ये है या नहीं है। ये देखिए इधर से इसको पकड़ते हैं और इस जगह से इसको पकड़ते हैं, तो ये देखें यहाँ से लेकर यहाँ तक आप देख सकते हो तेरह दूनी छब्बीस। रही बात इसकी मोहरी की यानी बॉटम की, तो इस तरह से इसका बॉटम देखें, बॉटम इसका 10 यानी 20 इंच का इसका टोटल हमने बॉटम तैयार रखा है। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.